हलो फ्रेंड्स आई वेलकम यू आल टू दिस चैनल जैसा कि आप सभी जानते हैं इंडियन गुवर्मेंट ने चाइनीज एप्स को बेंड कर दिया है और जो 59 एप्स बेंड किया है उनमें एक बहुत ही इंपोर्टेंट एप भी था जो की है कैम स्केनर तो सभी जानते हैं कै उसी का अल्टरनेट आपके लिए लेकर आया हूँ तो देर नहीं करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो सबसे पहले हम चलते हैं Google प्ले स्टोर पे और गूगल प्ले स्टोर पे आपको सर्च करना है adobe scan to advocate scan तो जो आपको ब्लू कलर में दिख रहा है सेक्पि क्लिक कर देना है उसके बाद में आप देखो इसका 4.7 स्टार है और 10 मिलियन से ज्यादा इसको डाउनलोड कर लिया है लोगों ने सिंप्ली आपको इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रेन पर हमारा एप इसके बाद में यह तीन ओप्सन देगा आप अपनी गूगल आइडी से साइन इन कर सकते हैं और एपल जिनके पास वो उसकी आइडी से sign in कर सकते हैं तो मैं अभी Google ID से जो मेरी Google ID है उससे मैं login कर रहा हूँ इसको login कर देना है simply उसके बाद में दोस्तो let's go पे click करना है और फिर आपको allow कर देना है उसके बाद देखेंगे आप जो लिखा हूँ आरा tap the screen when you are ready to scan we will find the borders and tag the photo for you इसका मतलब है कि यह खुद automatically scan करेगा जैसे हम इसको किसी document के उपर लेके जाएंगे तो यह automatically उसको scan करेगा तो मैं इस पर tap करके और यह document है अपना इस पर लेके आता हूँ देखो दोस्तो scan हो गया आपना continue पर आपको click करना है और जो नीचे one लिखाओ आ रहा है उसको उपन करने के लिए उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे option आपको मिलेंगे पहला option है add page वाला उसमें क्या है कि अगर आपको दूसरा page फिर से scan करना हो या फिर already इसमें कुछ photos पड़ी हो तो वहाँ से आप उसको भी scan कर सकते हैं और पहले आपने किसी document की photo ले रखी हो तो उसको भी यहाँ पर scan कर सकते हैं या फिर दूसरा page भी आप take another photo पर click करके scan कर सकते हैं उसके बाद second option है reorder का तो आपने एक से ज़्यादा page अगर scan किया है इस option की मदद से कर सकते हैं उससे अगला option है दोस्तो rotate का आप इसको rotate कर सकते हैं फिर है color का option तो जिसमें चार color आपको मिलेंगे original color, auto color, grey scale और एक और था वाइट बोर्ड का तो उनमें से एक आप select कर सकते हैं ठीक है तो हम इससे remove कर सकते हैं इसके लिए simply आपको वहाँ पर drag करना है सपोज मेरे को यह heading नहीं चाहिए तो मैं इसको यहाँ से हटा सकता हूं तो यह बहुत ही जरूरी अच्छा इसका option लगा मुझे उसके बाद आपको simply right पर click कर देना है और उसके बाद आप option देखेंगे तो एक resize का option है तो आपको इसको A4 portrait में या फिर landscape में या फिर जो भी size आपको legal size या जो भी चाहिए उस पर आप click कर सकते हैं अभी मैं auto fit पर रहने देता हूं और इसको right पर click कर देता हूं ठीक है तो आप किसी दूसरी जगह भी है किसी दूसरी मतलब computer से या किसी दूसरे mobile से भी आप login करके Adobe scan से और वहां से आप इसका print ले सकते हैं इसको use में ले सकते हैं तो आपको ज़री नहीं कि वह mobile आपके साथ में हो जिससे आपने scan किया है और अभी आप देखेंगे यहां पर कई सारे option है share का option सबसे पहले है तो share पर आप share link पर click करेंगे तो link जाएगा और email भी आप इसको कर सकते हैं और share a copy यह इस पर आप click करेंगे तो आप अपने दोस्तों को या WhatsApp पर mail पर जहां पर भी आपको टेलिग्राम पर कहीं पर भी भेजना है तो आप इस पर क्लिक करके उनको इसकी PDF में भेज सकते हैं ठीक है तो यह सारे option है और भी इसके लाव मौर पर हम क्लिक करके देखते हैं क्या option है copy to device में कहीं दूसरी जगर इसकी copy करनी हो या फिर scan को modify करना हो वो भी आप कर सकते हैं इसको rename कर सकते हैं और directly यहां से print भी ले सकते हैं और इसको delete कर सकते हैं इतने सारे option है तो मेरे ख्य ठीक है दोस्तों द्यान रखिए ख्याल रखिए खुश रहिए बाई बाई